नेक्स्ट क्वेश्चन 2005 का सवाल है। Question says a ball is thrown vertically upwards, it has a speed of 10 meter per second when it has uh, reached one half of its maximum height. सवाल है how high does the ball rise. Again और अपने ऑप्शन दे रखे 5, 10, 15, 20 मीटर। आपको टोटल हाइट बतानी है यहाँ पे। ना सवाल सिंपल है, सिचुएशन कुछ इस प्रकार है कि आपने गेंद को नीचे से ग्राउंड से कोई यू वेलोसिटी देके फेंकी है। जब वो h बाई टू पे हाइट उसकी पहुंची है, वहाँ पे उसकी वेलोसिटी जो है, यहाँ पे उसकी वेलोसिटी है 10 मीटर पर सेकेंड, राइट। इसको यू नॉट कह देते हैं। हमें ये बताना है कि उसकी हाइट कितनी होगी। तो इसको अगर टोटल हाइट आपकी मान लीजिए h है, तो ये आपका h बाई टू होएगा, ये आपका h बाई टू होएगा। यहाँ से गेंद जब ऊपर जा रही है तो वो मैक्सिमम कितनी हाइट पे पहुँचेगी। ना सवाल सिंपल है, इसको अगर यू नॉट की टर्म में करने लगे थोड़ा लंबा और टिपिकल वो हो जाता है, लेकिन अगर हम इक्वेशन ऑफ मोशन सिर्फ और सिर्फ इस पार्ट के लिए लिखें तो यहाँ पे अगर हम थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन लिखेंगे v square u square plus two a s, तो इस केस में यहाँ पे आपकी फाइनल वेलोसिटी v ज़ीरो हो जाएगी। So zero will be equal to, यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी जो है वो आपकी टेन का square plus two multiplied by a की वैल्यू यहाँ पे माइनस जी आएगी, multiplied by h by two आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ आपका डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट यहाँ से वहाँ तक एच बाई टू हुआ है, इसको डायरेक्ट यूज़ करेंगे तो एच की वैल्यू आ जाएगी, राइट। इसको इधर ले आए तो अपनी इक्वेशन बन जाएगी, टू कैंसिल हो जाएगा, g multiplied by h is equal to ten का स्क्वायर यानी कि हंड्रेड, विच इंप्लाइज एच की वैल्यू आ गई हंड्रेड डिवाइडेड बाय जी को टेन ले लेते हैं, सो ये टेन मीटर आपका एच की वैल्यू आ गई। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number A ten metre would be the right answer.